गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स टेक आट यूर एसर बूक और ओपन एसर एटीन ओके तो टूड़े वी विल टॉपिक जैंडर नाउन्स तो हमने नंबर पढ़ लिये हैं सिंग्लर प्लूरल एंड कोलेक्टिव नाउन अब हम जैंडर नाउन्स पढ़ेंगे तो जैंडर अनिमर्स एव जंडर गीह जेंडर एंडर्स कोन कोई रही हैँ मेल या दृ नेल फिमिल मेट कर्का तो जो गृट अपकर और ग्जांपल दे वाइभ हैं चैंड गलफ यह एब मेल जांटर आए यह कोल्फ राड़ को आसं अ मरिजा था यह झान्ट पल चाहल स्टों कोल के गांगर आपका चेंज करना और पोल्र में वोमेन में का जेंडर करना के खेर दें चेंज-चनज का इन रिमियल में तो मोर्लेट उस्टी प्लूर में अटेमरेती लिए सब dobli में जियों से रिमयन वी टो FEMALE शींज को भी दो आब सिंज करना बन सनीर पादर का जान्डर चेंज करना है तो मदर फादर मदर सन डोटर सन मींस बेटा डोटर मींस बेटी अंकल आंट हस्बेंट वाइफ पती पतनी ग्रांड फादर ग्रांड मदर तादा दादी किंग क्वीन राजा रानी ठीक है हिंदी में भी पढ़े है ना आपने अब देया सम एअशम्यांपल्स गिवन इनिमल्स एक est Brit's बेल स्न डैज्यां झेसित्ट बुल बुल मींस बैल काव में गाई तो मेल में वह बुल बोलते हैं और फीमेल म cap पाटे एंडर चैंज होता है काव टाइगरव शेर is चीता यह बाग टाइग्रेस बागहिन टाइग्रेस तो टाइगर मेल हो गया टाइक्रेस फिमेल हो गया इसका ए हटा के हम आर इडबल एस हो जाता है लोई शेर लोईनेस शेर नी लोईनेस ओके नेक्स्ट इस एंड ब्लैंड टोपिक एंपी ब्लैंड आल्टी ब्लैंड अल्के ब्लैंड नेक्स्ट इसमारे यह ब्लैंड वर्ड के एंड में यूस होंगे स्ट्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प्प् मिल्क, एल्क, इल्क, बल्क, बिल्क, ओके, now open worksheet 15 of your workbook, जो आपके unit चल रही है, तो हर एक unit के अपने अपनी worksheets है, तो जो उनिट चल रही है, उसकी ही worksheet 15, देखिए, match male noun with their female noun, इसमें आपने एक side male noun given है, और एक side female noun given है, और एक side female noun given है, तो आपने match करने है, देखिए, one example भी given है, आपके लिए son का gender क्या होगा, daughter, son means beta, बेटी, daughter, चीक है, तो ऐसी husband का gender change करना है, चीक है, तो ये match करने है, next आपने matching gender noun लिखने है, box में से, ये box में gender noun given है, तो grandfather का gender noun क्या होगा, वो आपने इसमें write करने है, तो gender का topic आपने read करना है और do worksheet 15, okay, thank you, have a great day.